नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India geopolitics वैक्सीनेशन शॉर्टेज पूरी दुनिया में प्रॉब्लम हो रखी है, अभी इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है और Taiwan में भी यही प्रॉब्लम है कि वैक्सीन नहीं मिल रही है।
देखिए।
अभी बीजिंग ने Taiwan को ये बोला है कि आप अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को साइड में रखिए और हमसे वैक्सीन लीजिए। तो आपको पता होगा कि कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है Taiwan और चाइना में। तो Taiwan ने चाइना की वैक्सीन ब्लॉक कर रखी है और वो उन्होंने मना किया कि हम आपकी वैक्सीन यूज़ नहीं करेंगे, हम बेशक वेट करेंगे बाकी वैक्सीन्स का। तो यही डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में कि Taiwan की क्या प्रॉब्लम है और वो कैसे बहुत ज़्यादा बड़ी होती जा रही है, क्या उनको चाइना से वैक्सीन लेनी पड़ेगी या फिर कोई और उनकी मदद करेगा। Alright, let's begin the video. अगर आप कोविड की सिचुएशन देखोगे Taiwan में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है बाकी देशों के मुकाबले, इंडिया के कंपेयर में या कहीं और, लेकिन उनकी पॉपुलेशन भी स्मॉल है, ये भी एक रीज़न है। पर अगर आप देखोगे उनके टोटल केस ग्यारह हज़ार आए हैं और उनकी मौत लगभग दो सौ चौबीस के आसपास हुई है, जबकि इंडिया में साढ़े तीन लाख लोग मर चुके हैं, america में छः लाख लोग मर चुके हैं और जो केसेज है वो काफ़ी ज़्यादा केसेज है। अब ये प्रॉब्लम Taiwan में भी है कि वो केसेज धीरे धीरे बढ़ रहे हैं क्योंकि उनका वैक्सीनेशन प्रोसेस काफ़ी स्लो है, उनके पास वैक्सीन नहीं है, तो उनकी अभी प्रॉब्लम है वो कोविड नहीं है, वो उनकी प्रॉब्लम है vaccination. All right, let's understand better कि उनकी जो वैक्सीनेशन ड्राइव है वो कैसी चल रही है उनके पॉपुलेशन के हिसाब से। तो Taiwan की पॉपुलेशन है चौबीस मिलियन और उन्होंने अभी तक जो जैब्स दिए हैं वो है छः लाख तीस हज़ार, तो ये बहुत ज़्यादा कम है। चार जून तक का ये डाटा है। और जो Taiwan की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उनके पास अभी कोई होममेड वैक्सीन है नहीं, उनको इम्पोर्ट करनी है। इंडिया सबसे बड़ा इंपोर्टर है, इंडिया के पास अभी खुद ही वैक्सीन की शॉर्टेज है। america अभी सिर्फ अपने पे फोकस कर रहा है, तो उनको वैक्सीन मिलना अभी कुछ दिनों के लिए या महीनों के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लग रहा है और ये सिचुएशन अभी बढ़ती जा रही है। अगर आप देखोगे तो Taiwan कुछ देशों में है जो शुरुआत में उन्होंने सबसे पहले फॉरेन विजिटर को बैन किया था और बहुत ही अग्रेसिवली कोविड को कंटेन करना उन्होंने अपनी कंट्री में शुरू किया था। वो बहुत ही अग्रेसिव और बहुत ही बेहतर अप्रोच लगा रहे थे पिछले साल तक, लेकिन अभी जो हुआ वो उनके साथ एक बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो गई जो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा लाइटली ले लिया। उनका एक केयरलेस एटीट्यूड बन गया था कोविड के अगेंस्ट। उन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया बॉर्डर क्लोज करने पर बजाय कि अपनी कंट्री में कोविड को ट्रैक करे और कंटेन करे। डॉक्टर भी ज़्यादा सीरियस नहीं हुए थे, उनको लगा था कि हमने जीत लिया, जैसा इंडिया के साथ हुआ था फर्स्ट वेव के बाद, जैसे हमें लगा था कि कोविड अब इंडिया में ख़त्म हो गया, वैसा ही Taiwan को भी लगा था कि अब कोविड उनके कंट्री में भी ख़त्म हो गया। जो हॉस्पिटल्स थे वो भी अलर्ट नहीं थे, उन्होंने कोविड की जो ट्रेसिंग है वो भी बंद भी कर दी थी इनिशियली, कंप्लीट लगभग बंद हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा केयरलेस जो उनकी अप्रोच बन गई थी कि वैक्सीनेशन पे भी उनकी स्लो थी, कोई ज़्यादा अप्रोच थी नहीं, तो ये उनकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन गई है। अब कोविड के केस इंक्रीज़ हो रहे हैं, जो वैक्सीन का जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो होता जा रहा है।
लेट्स टॉक अबाउट कि वो क्या मेजर्स ले रहे हैं। Taiwan की गवर्नमेंट जो है वो कैसे अपनी वैक्सीन के शॉर्टेज को पूरी करने की कोशिश कर रही है। तो उन, उनकी अभी बात चल रही है कि दो होम ग्रोन वैक्सीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो, और कहा जा रहा है कि वो जुलाई तक बन जाएगी, लेकिन अभी ये कंफर्मेशन है नहीं कि उनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी कितनी है और कितनी ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएंगे वो। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अभी वो इंटरनेशनल लेवल पे भी, इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी वैक्सीन खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन america, चाइना और जापान जैसे देशों ने उनका हाथ बढ़ाया और उन्होंने कहा कि हम आपकी मदद करेंगे इस सिचुएशन में, जबकि चाइना को तो उन्होंने सिरे से नकार दिया है और ऑब्वियसली america और जापान से उन्होंने हेल्प। चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने रिक्वेस्ट की है Taiwan को कि वो एक्सेस दे कोविड नाइन्टीन की जो chinese vaccines है उनको अपनी कंट्री में और अपने लोगों को वैक्सीनेट करे। Taiwan की जो फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन है उन्होंने बयान दिया है कि अब ये पॉलिटिक्स करने का समय नहीं है और Taiwan के अथॉरिटीज़ को समझना चाहिए कि ऐसे पॉलिटिकल रुकावटें लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। अभी लाइफ बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोगों का इंटरेस्ट और दोनों देशों का इंटरेस्ट यही है कि Taiwan अलाउ करे chinese vaccines को अपने देश में। चाइना का प्रेशर है वो Taiwan पे काफ़ी बढ़ रहा है। वो एग्रेसिवली थोड़ा कैंपेन भी कर रहे हैं कि Taiwan की अथॉरिटीज़ ब्लॉक कर रही है उनकी वैक्सीन, जबकि उनके लोगों को वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। और america और जापान इसी चीज़ को देखते हुए हेल्प करने आए हैं Taiwan की। जापान ने एक पॉइंट चौबीस मिलियन वैक्सीन एस्ट्राजेनेका की Taiwan को दी है इस पेंडेमिक में फ़ाइट करने के लिए, और जिससे जो Taiwan का स्टॉक है वैक्सीन का वो डबल हो गया है और कुछ समय के लिए अभी वो अपने लोगों को वैक्सीनेट कर पाएंगे एक स्मूथ प्रोसेस में बिना किसी रुकावट के। america ने भी अनाउंस किया है कि वो सात लाख पचास हज़ार कोविड की वैक्सीन देंगे Taiwan को। जो Taiwan गवर्नमेंट पे प्रेशर सिर्फ चाइना की तरफ से नहीं आ रहा है, अब उनकी जो अपोजिशन पार्टी है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर डाल रही है। उनके जो फॉर्मर अपोजिशन लीडर है उन्होंने कहा है कि जो रियल एनिमी है वो वायरस है, ना कि जो मेनलैंड चाइना है। तो जो अभी गवर्नमेंट चल रही है Taiwan में, उनको एक डिसीजन लेना होगा कि वो क्या चाइना की वैक्सीन एक्सेप्ट करे और जल्दी से अपने लोगों को वैक्सीनेट करे, या फिर वो वेट करे और चाइना की वैक्सीन को मना करके ग्लोबल लेवल पे इंतज़ार करे कि वैक्सीन की परचेज कर पाए और अपनी होम ग्रोन वैक्सीन लगा पाए। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट डिसीजन होने वाला है कि उनको क्या करना चाहिए। लेट्स सी कि वो क्या करेंगे। वेट वेट जाने से पहले आप मुझे एक सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिए कि इस पॉइंट पे इंडिया को क्या करना चाहिए। जो हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वैक्सीन, क्या उनमें से एक दो मिलियन वैक्सीन हमको Taiwan को देनी चाहिए उनके इस फाइट में पेंडेमिक में, या फिर हमको अपने ही लोगों को पहले वैक्सीनेट करना चाहिए? जैसे कि हमारे ही शॉर्टेज है, क्या हमारा Geopolitics व्यू पॉइंट क्या बेहतर रहेगा हम इस समय Taiwan की हेल्प करें और अपनी गुडविल है वो बनाए, या फिर हम अभी अपनी खुद की लोगों की ज़िंदगी बचाएं और वैक्सीनेट करें उनको ज़्यादा पेस पे। तो आप इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिए, बताइए कि आपका क्यों, आपको क्या लगता है। और मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में। Till then take care, as always thanks for watching. Please like and subscribe to my channel. I will see you next one.